आपको टेबल्स कितने अच्छे आपको टेबल्स आते होंगे उतनी जल्दी और अच्छी आप मल्टिप्लिकेशन को सॉल्फ कर सकते हैं मल्टिप्लिकेशन क्या है कि मल्टिप्लिकेशन में हम चीज़ों को मल्टिप्लाय करते हैं यानि उस वाल्यू को दूसरी वाल्यू के साथ मल्टिप्लाय करते हैं और उसका हम answers जो हैं वो लिखती हैं अच्छा अगर मैं आपकी बुक में देखूं तो बुक में उन्होंने आपको multiplication बताई विए 10,000,000 की हिसाब से बताई विए और उन्होंने आपको दूसरे digits की की भी multiplication बताई विए लेकिन आपको इसको बताऊं कि अकर आपने किसी भी value को 10,100 या 1000 से multiply करवाना हो तो उसका सबसे असान तरीका क्या है अगर आपने इतनी long multiplication से बचना है और आपने simple इसका mental math में आंसर देना है उस अहिसाब से आप answer थे आप समय आप जो लिखेंगे। उसमें आप 1,0 का इजाफा करेंगे यह एक पे आपके पास 1,0 या यह जई-जवा-गपा से नहीं रहे हैं हो इसकी उसही बतात हम इसही में इसी वैल्की को लिखेंगे और इसके आन्सर में सिर्फकर हम 20,0 लगा अब आपके पास यह कोस्टोन है 26800 एं 7 by 10 by का मतलब होता है multiply यादिके 26807 by 10 या multiply किया आपने 10 से आखर में आपके पास 10 है तो answer में भी हम उसको 10 लोगा देंगे और यह आपकी multiplication solve हो देगी इसी तरह 2519 by 100 का मतलब है कि आपके पास 100 है यादिके इसमें 20 से तो answer में आप क्या लगा देंगे इसी value के answer के साथ हम 20 लगा देंगे और इसना question no.3 अगर आप देखे 327 by 1000 आपने 1000 के साथ करना है 1000 में आपके पास 30 है तो आप answer में क्या करेंगे 327 answer में 30 लगा देंगे हम digits के साथ multiply को कैसे करेंगे आपका question no.1 में जो था वो 100,000 का concept था वो clear होगे आपका question no.4 में एक डिजिट के साथ multiply करने के लिए दिये वे 5 में आपके पास 2 डिजिट के साथ और 6 में भी आपके पास 2 डिजिट के साथ दिया होगे तो मैं आपको एक जो है वो 2 डिजिट number के साथ multiplication बताने लगे हूँ सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि इनको कहते क्या है इनकी terminologies होती है वो आप इसको कैसे पढ़ेंगे जिस value के साथ हम multiply करते हैं इनको हम multiplicand कहते हैं M-U-L-T-I-P-L-I-C-A-N Multiplicand कहते हैं जिस value से multiply कर रहे होते हैं वो हमारा क्या कहलाता है मल्टी प्लायर कहलाता है और इन दोनों values का जो answer होता है वो क्या कहलाता है आपका product कहलाता है और जब भी आपके पास statement में word product का इस्तामाल को होता है तो आपको समझ जाना चाहिए कि यहां पर हम multiplication की बात करें है यहां पर हम multiply होगा ठीक ही जी तो आपके पास अगर आप question no.6 देखें तो 9,823 by 75 आपने 9,823 को multiply करना है 75 से सबसे जो असान तरीका होता है वो यह होता है हम बचों को कहते हैं कि बिटा सबसे पहले आपने first digit को देखना है second digit को आपने देखेंगे आपने five को टेबल पढ़ना है three तक five three time fifteen five one carry five two time ten और one one यहां पर और carry five eight time forty one forty one four carry nine five to forty five forty five forty five forty six forty seven forty eight forty nine यानि कि आपके पास four आपने add कर दिया तो आपके पहले value के आगे four nine one one five समझे जब आप five को multiply कर चुके है यानि कि इस value को आपने multiply कर दिया या इस value पे आपने cross लगा दिया cross लगाने से होगा जो आपके once बाली place value होगी वो आपके खतम होगी तो जब आप यहां पर cross लगाएंगे तो आपने once बाली place value होगी उस पे भी हम साथ ही cross लगा देंगे सो देट के हमारे once बाली place value हो खतम हो चुकी है उसकी हम वो place value से निकल चुकी cross लगा दें, zero लगा दें, it's up to you अब हम second digit को कहेंगे 7 को 3 से करेंगे 21,1,2,7,2,14,15,16,16,1,7,8,56,15,7,5,7,9,7,7,63,64,65,66,67,68,5,8,k अब जो इन दो digit के हमारे पास values आगे अब हम इन दोनों को हमेशा क्या करेंगे plus multiply में हम हमेशा क्या करते हैं plus करते हैं इन दोनों values को हम plus करेंगे 5 में यहां पर zero लगा दे या cross लगा दे एक ही बात है 5 plus 0,5,1 plus 1,2,6 plus 1,7,9 plus 7,16,6,1 carry 8 में 4 plus 2 है 12,1 plus 3,3,3,1 carry 6,1 plus 7 यानि कि जो value को आप multiply करते जाएंगे उस value को आप प्रोस लगा देंगे so that कि आपको clear हो जाएगा कि आपने इस value कर दी यह वाली place values की fill हो चुकी है question number 2 में देखें आप find the product of the falling अब आपने आपको जितने भी questions इस exercise में दिये में वह सारे multiplication कि आपने multiply करना है कैसे करना है 2,1,504 को multiply करेंगे 46 से सबसे पहले आपने इस 4 को तो फूल जाने है आपने 6 के साथ इस पूली डिजिट को multiply किया तो हमारे पास अंतर आता है 1,2,9,0,3,6 फिर आपने 4 के साथ multiply करवाया 8,6,0,2,4 अब आपने क्या करना है इन दोनों को जो values आपके पास आगी है आपने उसको multiply करके आँसे लिखना है 6 में 0 प्लस किया 6 4 में 3 प्लस किया 7,0 में 2 प्लस किया 2,9 में 0 प्लस किया 9 6 में 2 प्लस किया 8,8 में 1 प्लस किया 9 तो 2,1,5,0,6 को जब हमने multiply करवाया 46 से तो हमारे पास आया 989,276 फोर्थ पार्ट 1,8,9,5 multiply by 603 यानि कि 4 डिजिट नमबर को हम 3 डिजिट नमबर के साथ multiply करवारे है जो multiplication का तरीका है वो बिलकुल सेम है उस multiplication को हम क्या करेंगे हम पहले सब से पहले 3 को 5 के साथ,9 के साथ,8 के साथ,1 के साथ multiply करेंगे तो answer आपका 0 ही रहेगा 0 ऐसा value है, ऐसा digit है जिसको multiplication में करवाते हैं तो answer 0 हो जाता है यानि कि 0 को आपने 5 से multiply किया,0 0 को आपने 9 से multiply किया,0 को आपने 8 से multiply किया,0 और यह वाली place value क्योंकि हम कर चुके थे तो यह वाली place value को जगा हमने क्या लगा दिया था cross condition या 0 का mission और 0 आपने 6 को multiply किया क्योंकि अब हमारे 2 values multiply हो गया हमने 2 cross लगा दिया तो यहां पर यह वाली place value क्या लग जाएंगे cross लग जाएंगे और उसके बाद 6 के साथ हमने किया तो हमारे पास answer आए 11,370,370 अब इस value को हमने add कर लिया 5,8,6,5 plus 7,12,2,1,3 plus 1,4 and 11 हमारे पास answer आगया क्या answer आद आगया 1,142,685 हमारे पास answer आगया आगा क्या question 5 देखे 6,9 multiply by 9,87 यानि कि 3 digit number को हम 3 digit number के साथ multiply कर वारें कैसे करेंगे सेम सबसे पहले 9 को हम 7 को हम 9 के साथ करेंगे 7 को हम 1 के साथ करेंगे 7 को हम 6 के साथ करेंगे तो answer आता हमारे पास 4,333 इसी तरह हम हमारी पहले पहली प्लेस फालियों खतम होगी है एट मीज के, 1st place value पर हम क्या लगा देंगे क्रॉस कर निशार लगा देंगे 8 को हम 9 से multiply करेंगे मुल्टिप्लाइ करेंगे तो 4952 आजेगा हमारे पास इसी तरह आप जब हमारे पास दो प्लेस वेली हमारी कम्प्लीट होगी यहां पर हम दो क्रोस लगा जेंगे 9 को हम करेंगे 85 kg यानि कि एक जो गंदम के थेला है वह 85 kg का और उनने कहा है कि वहत इस वेट ऑफ 2134 सच वीट बैक्स तो 2134 बैक्स की कीमत के बैक्स कितने पैसों में होंगे तो हम क्या करेंगे 2134 को मुल्टिप्लाइ करेंगे 85 के साथ और वही से मुल्टिप्लिकेशन है जो मैं आपको पहले बताईए आपने उसी तना ही उन्हीं और आपने पहले आपके पास अंसर आता है जो आपके पास आपके पास आप आपके पास ऑगया इस तरह आप स्लूशन नर फो देखें देखें, one washing machine cost rupees 26,524, find the cost of 35 such washing machines, अगर आपके पास एक washing machine की cost जो थी, वो 26,524 रुपे है, तो उसी तरह कि 37 machines की कीमत क्या होगी है, यानि कि आपने इस value को, इस value के साथ multiply, 37 को आप multiply करवाएंगे, 26,524 के साथ, and the answer is 981,388, now the solution number is 5, if one box holds 245 apples, अगर एक box के अंदर 245 apples हैं, तो 6437 boxes में कितने apples होगे, same, आपने सबसे पहले statement बनाई, आपने बताया के apples in one box, एक box के इंदर कितने apples हैं, 245, और आपने कितने boxes के ले नी कालना है, 6437, multiply by 245, and the answer is 1577,065 apples वस box में थे, जो आपका solution number 6 है, okay, question number 6, a chair cost rupees 1550, and a table cost rupees 2750, what will be the cost of 12 chairs and 3 tables, अच्छा जी उन्होंने आपको बताया वे, question में, कि cost of chair, यानि कि एक chair की जो कीमत है, वो 1550 है, और cost of the table है, एक table की जो price है, वो है 2750, उन्होंने पूछा है आप से, what will be the cost of 12 chairs, तो 12 chairs की cost क्या होगी, and 3 tables, सबसे पहले आप, जो cost of 1 chair थी, 1550 को आपने 12 से multiply किया, and the answer is, और आपने 2750 को multiply किया, 3 से तो आपके पास आगया, 8250, अब उन्होंने कहें, कि what will be the cost of, यानि कि दोनों को उन्होंने पूछा, कि दोनों की cost मिला के कितनी होगी, तो आप क्या करेंगे, आप cost of 12 chairs, लिखेंगे, 186000, plus cost of 3 tables is 8250, इन दोनों को आप add करेंगे, तो आपके पास answer आता है, 26850, यानि इन दोनों को पहले multiply करेंगे, फिर उसको हम answers में, इन दोनों को add करेंगे, तो हमारे पास answer आएगा, 26850, तो दोनों की combined जो price होगी, वो यह होगी, 26850, Now, आपकी exercise require 1.4 complete होगी है, आपने 1.4 की, यानि कि multiplication की, जितनी आप practice कर सकते हैं, आप करें, tables को अच्छे से revise कीजिए, जितने अच्छे आप tables को revise करेंगे, याद करेंगे, उतनी इच्छी multiplication जो है, आप solve कर सकेंगे, अपना ख्यार रखेगा, Allah आपेज.